फ्लशिंग करना जरूरी क्यों है? क्योंकि यदि आपका एसी जो चल रहा होता है उसके अंदर जो हमारी गंदगी, धूल, मिट्टी, कण या कचरा जो इकट्ठा हो जाता है, या फिर जो हम ज्वाइंट करते हैं, ज्वाइंट्स के तहत जो हम ज्वाइंट करते समय अंदर जो हमारा कचरा वचरा जो भी होता है वो फ्लशिंग के सहारे हमारा वो बाहर आ जाता है।
Hello friends, AC PCB repairing सीखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए।
हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं आशुतोष चौबे अपने एसी मैकेनिकल लैब में आपको बताने वाला हूं कि हमारा जो ये Window AC है, Window AC के अंदर जब हम गैस चार्जिंग करते हैं तो गैस चार्जिंग करने से पहले हमारी जो क्रियाएं होती हैं वो होता है हमारा सबसे पहले फ्लशिंग का। फ्लशिंग के बाद हम लीक टेस्टिंग करते हैं, लीक टेस्टिंग के बाद हम गैस चार्जिंग करते हैं। तो ये सब प्रक्रियाएं जो होती हैं हम जब सबसे पहले जो करते हैं वो फ्लशिंग करते हैं। फ्लशिंग करने के लिए हमें क्या-क्या करना होता है वही मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो आइए देखते हैं कि फ्लशिंग कैसे करना है, क्योंकि अगर हम बात करें कि अगर हम कॉयल वाइज फ्लशिंग करते हैं, क्योंकि जो हमारा Window AC होता है उस Window AC में हमारी दो कॉयलें होती हैं। फिन्स ट्यूब टाइप कॉयल होता है हमारा, जो एक कंडेंसर कॉयल होता है और एक हमारा एवोपरेटर कॉयल होता है जिसे हम कूलिंग कॉयल के नाम से जानते हैं। ये अगर हम बात करें कंडेंसर कॉयल कहाँ होता है, तो कंडेंसर कॉयल आपका जो बैक पीछे जो आपका एयर जो लगा होता है, जो फैन जो फैन के करीब या हम बात करें कंप्रेसर के बाद जो लगा होता है, या कंप्रेसर के डिस्चार्ज लाइन से जो पाइप कनेक्टेड, जो कॉयल हमारा कनेक्टेड होता है वो हमारा कंडेंसर कॉयल कहलाता है। और वही कंडेंसर कॉयल से निकलता हुआ जो हमारा ड्रायर, स्ट्रेनर ड्रायर या फिल्टर जो भी हमारा होता है उसके थ्रू हमारा कैपिलरी ट्यूब के सहारे जो हमारा कॉयल में जाता है वो हमारा होता है कूलिंग कॉयल और एवोपरेटर कॉयल। तो अब इन दोनों कॉयल का अगर आप एक साथ फ्लशिंग करना चाहें तो वो कैसे करेंगे, और अगर हम कॉयल को अलग-अलग से करें, मतलब एवोपरेटर कॉयल का अलग और कूलिंग कंडेंसर कॉयल का अलग और फ्लशिंग करें तो वो कैसे करेंगे, तो हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। फ्लशिंग करना जरूरी क्यों है? क्योंकि यदि आपका एसी जो चल रहा होता है उसके अंदर जो हमारी गंदगी, धूल, मिट्टी, कण या कचरा जो इकट्ठा हो जाता है, या फिर जो हम ज्वाइंट करते हैं, ज्वाइंट्स के तहत जो हम ज्वाइंट करते समय अंदर जो हमारा कचरा वचरा जो भी होता है वो फ्लशिंग के सहारे हमारा वो बाहर आ जाता है। तो फ्लशिंग करना हमारा इसलिए ज़रूरी होता है। फ्लशिंग के बाद ही आप जो भी है leak testing, vacuuming, gas charging करें, फ्लशिंग करने के बाद ही करें, जिससे आपकी एसी की जो लाइफ होता है वो हमारा अच्छा चलता है और जो भी है। तो आइए अभी डिस्कस करते हैं कैसे करना है। चलिए, जैसा कि अभी हम आपको बताएं, ये आपका कंडेंसर कॉयल है। तो ये कंडेंसर कॉयल से आप देखेंगे कि यहाँ से जो ये डिस्चार्ज लाइन जा रहा है, ये कंप्रेसर है, कंप्रेसर से जो डिस्चार्ज लाइन जा रहा है ये आपका कहाँ जा रहा है, कंडेंसर कॉयल में। तो यदि आप चाहें तो यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पे ज्वाइंट है, यहाँ से भी आप इस ज्वाइंट को हटा के इसको फ्लशिंग कर सकते हैं। तो यहाँ से जो फ्लशिंग करेंगे आप देखेंगे कि आपका जो फ्लशिंग होगा वो आपका यहाँ से हम गैस चढ़ाएंगे, यहाँ से आप देखेंगे ये सक्शन लाइन है, ये एक्यूमुलेटर से अटैच होता है, आपको पीछे वीडियो में भी बताया हूँ मैं।
यहाँ से आप एयर को देंगे, एयर आप कंप्रेसर से भी दे सकते हैं, सर्विस कंप्रेसर पंप से, और या फिर नाइट्रोजन से भी आप दे सकते हैं, नाइट्रोजन सिलेंडर से या नाइट्रोजन गैस से भी आप फ्लशिंग कर सकते हैं। तो यहाँ से जो प्रेशर जाएगा ये आप देखेंगे, यहाँ से ये एवापोरेटर कॉइल में जाता है, एवापोरेटर कॉइल से दूसरी पाइप के सहारे ये आपका इसके सहारे यहाँ पे आपका ये कंडेंसर कॉइल में आएगा। कंडेंसर कॉइल से ठीक आपका कैपिलरी ट्यूब ये होते हुए फिल्टर होते हुए फिर ये पीछे से आपका यहाँ से गैस निकलेगा। तो यहाँ से जब आप फ्लशिंग करेंगे यहाँ से निकाल के, तो आपका दोनों जो अभी आपका दोनों कॉइल है, एवापोरेटर कॉइल और कंडेंसर कॉइल, ये दोनों कॉइल आपकी फ्लशिंग होंगी। और अगर अलग-अलग करना है तो आपको यहाँ से, यहाँ से आप देख पा रहे होंगे ये जो ड्रायर फिल्टर दिख रहा है, इस फिल्टर को आपको यहाँ से निकालना है और फिर यहाँ से निकालना है, तो आपका ये कॉइल अलग हो जाता है। यहाँ से यदि आप निकालेंगे, ये जो ड्रायर दिख रहा है स्ट्रेनर ड्रायर, यहाँ से इस चीज़ को खोल देंगे, यहाँ से इसको खोल देंगे। कैसे निकालना है, क्या करना है, ये अभी मैं बताऊंगा। तो ये आपका अलग हो जाएगा, तो आप कंडेंसर कॉइल का केवल फ्लशिंग कर सकते हैं और फिर वहां से वही कंडीशन है ऑपरेटर कॉइल का है। तो अभी हमें क्या करना है, अभी हम केवल सिर्फ यहाँ से निकाल के देखते हैं कैसे करेंगे। तो हमारे पास देखिए गीला कपड़ा होना चाहिए, क्योंकि जो भी ये बॉडी है आप देखेंगे ये बॉडी है आपका प्लास्टिक बॉडी है, ये ये चीज़ ये जो दिख रहा है ये पहले के जो हमारे टेक्नीशियन या फिर हमारे जो स्टूडेंट्स हैं, ये जो स्टूडेंट्स सीखने के चक्कर में ये देखिए क्या किए हैं इसका, है ना, उनको बताने में फिर बताने के बाद भी वही करते हैं थोड़ा सा। तो <clears throat> ये ऐसे गर्म होके ये मेल्ट हो गया। तो हमें क्या करेंगे, यहाँ पे एक कपड़ा, गीला कपड़ा ले लेंगे और यहाँ पे रख देंगे। हमें ये एलपीजी कैन, ये टॉर्च, उसके बाद से हम इसको जला के देखिए हम इसके जॉइंट का कनेक्शन जो है हटाएंगे। यहाँ से इसके जॉइंट को हम हटाएंगे गरम करके। देखिए ये मेल्ट होना चालू हो गया। देखिए हमारा मेल्ट हो गया है और इस चीज़ को हम यहाँ से छुड़ा देंगे। ये देखिए ये हमारा छूट गया यहाँ से, ये हमने इसको छुड़ा दिया। अब हम क्या करेंगे, कंप्रेसर लेंगे, सर्विस कंप्रेसर पंप, इसको हम यहाँ से ठंडा कर देंगे।
ये हम इसको ठंडा कर दिए। ये हमारा जो हम सर्विस कंप्रेसर की बात कर रहे हैं, ये हमारा फ्रिज का कंप्रेसर है। इसके अंदर पहले हम सप्लाई देंगे। तो हमने यहाँ पे ये जो कनेक्शन कर दिया इसका। अब हमारे पास ये गेज और ये दो चार्जिंग लाइन होनी चाहिए। चार्जिंग लाइन का ये जो हमारी सीधी लाइन होती है, ये ये हमारा सीधे जाता है आपका एसी के अंदर में। उस एसी के अंदर में जो आपका पिन वाल्व होता है, ये पिन को दबाने के लिए होता है, तो हम इसको लगा देंगे यहाँ पे। ये सक्शन लाइन होता है। <clears throat> कभी भी आपको गैस चार्जिंग करना हो, फ्लशिंग करना हो, वैक्यूमिंग करना हो, ये यहीं से होता है। सारी प्रक्रियाएं जो भी होती हैं यहीं से होता है। और आप अच्छा काम करना चाहते हैं तो आपको फ्लशिंग ज़रूरी ज़रूरी है करना। अच्छा अगर काम करना चाहते हैं, अच्छे से चाहते हैं कि गैस आपका वर्क करे, एसी आपका अच्छे से वर्क करे, कूलिंग अच्छा करे, तो आपको ऐसे करना है। हमें क्या करना है, गेज के वाल्व को खोलना है इसको। तो हम इसके वाल्व को खोलेंगे क्योंकि ये अभी टाइट है। हमें इस समय अभी हमें इस कंप्रेसर को नहीं चालू करना है, क्योंकि यहाँ से जब कंप्रेसर चालू करेंगे तो यहाँ से जो गैस फ्लो होगा वो इसके अंदर जाएगा और कहीं गैस जाने का अभी रास्ता नहीं मिलेगा, क्योंकि ये अभी लॉक है। इस केस में क्या होगा, ये आपकी जो पाइप है चार्जिंग लाइन फट सकती है, ये चार्जिंग लाइन है ये फट सकती है। तो हमें क्या करना है, इस गेज को यहाँ से खोल देना है, इसको इसको ओपन कर लेना है। हाँ, ये ओपन हो गया है। अब आप कंप्रेसर को चालू कर सकते हैं। तो यहाँ से आप जब कंप्रेसर को चालू करेंगे, कंप्रेसर को चालू करना है, देखिए कंप्रेसर आपका चालू हो गया है, आप देख पा रहे होंगे ये सुई यहाँ से उठ रहा है धीरे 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 धीरे, हाँ उठ रहा है, लेकिन अभी प्रॉपर नहीं उठेगा क्योंकि हमने यहाँ से खोल रखा है फ्लशिंग करने के लिए। तो फ्लशिंग यही करना है कि अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आप देखेंगे ये जो कॉयल का आपका जो सिरा, ये जो हमारा कंडेंसर कॉयल का जो हमने निकाला था ये टर्मिनल, ये ऐसे है, इसको आपको यहाँ पे दबा के रखना है। यही आपकी फ्लशिंग होती है। जब दबाएंगे तो आपका देखिए इसमें प्रेशर बढ़ रहा है गेज में, और इसको थोड़ी देर दबाने के बाद जो है ऐसे छोड़ देना है, तो ये आपकी फ्लशिंग होती है। ये आप अलग-अलग भी कर सकते हैं, एवापोरेटर कॉयल का अलग कर सकते हैं जो कूलिंग कॉयल कहते हैं, कंडेंसर कॉयल का अलग कर सकते हैं। अभी जो हम कर रहे हैं वो एक साथ कर रहे हैं, देखिए सब में हो रहा है। तो ये फ्लशिंग है आपका ऐसे, मतलब कुछ देर तक जो भी आपका प्रेशर जो चढ़ रहा है, जैसे 20, 40, 50 जो भी जा रहा है, आपको जाने देना है। आपको लगे कि नहीं आप इसको आप दबा नहीं पा रहे हैं, आपका मतलब इस प्रेशर को आप नहीं कर पा रहे हैं, तो इसको ऐसे छोड़ दीजिए।
कुछ देर पकड़ने के बाद, दबाने के बाद आपको छोड़ देना है। इससे क्या होगा कि अंदर में धूल मिट्टी का डस्ट वगैरह जो भी होगा आपके पाइप के अंदर से, वो आपका बाहर आ जाएगा। एयर का जो प्रेशर बना रहेगा उस एयर के साथ साथ वो बाहर आ जाएगा। तो यही क्रिया जो कहलाती है ये फ्लशिंग कहलाता है। आपको ऐसे ही फ्लशिंग करना होता है। ये आप विंडो में ऐसे कर सकते हैं, अगर कूलिंग कॉयल को अलग, कंडेंसर कॉयल को अलग, स्प्लिट में अलग अलग होता ही है, इंडोर अलग होता है, आउटडोर अलग होता है, तो वहाँ पे भी फ्लशिंग ऐसे ही होती है। अगर वहाँ पे चाहते हैं कि एक साथ हो तो इंडोर आउटडोर जो भी है एक साथ करना होता है, तो आउटडोर के पास ही हमें वहाँ पे कर लेना होता है। यही आपकी फ्लशिंग है और ये फ्लशिंग करना ज़रूरी है, ठीक है। ऐसे ही हमें पाँच मिनट दस मिनट जो भी है करना है। देखिए ये हमारी फ्लशिंग है। इसके बाद हमारा जैसे ये फ्लशिंग कंप्लीट हो जाता है, हमें क्या करना है, इस कंप्रेसर को बंद कर देना है, ठीक है। कंप्रेसर बंद होते ही आप देखेंगे कि आपका प्रेशर यहाँ पे ड्रॉप हो जाएगा, क्योंकि अब तो कंप्रेसर बंद हो चुका है। कंप्रेसर बंद हो जाने के बाद हमें इस चार्जिंग लाइन यहाँ से निकाल लेना है और हमारा जो ये है फ्लशिंग कंप्लीट हो चुका है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे इसको ज्वाइंट कर लेना है। यहाँ से भी जो मैं अभी बताया प्रक्रिया, यहाँ से फ्लशिंग हो सकता है और जो पहले बताया था यहाँ से भी आपकी फ्लशिंग हो सकती है। जब कभी आप लीक टेस्टिंग करने जाएं या जो भी करना चाहें, और जैसे हमारा अगर हम चोकिंग की बात करें, एसी में चोकिंग ज़्यादातर पाया जाता है, तो चोकिंग हमारा ये फिल्टर और ये हमारे कैपिलरी ट्यूब से ही हमारी चोकिंग ज़्यादा होती है। उस केस में आपको ये बदलना ही उचित होता है, ये रिपेयर नहीं होते हैं। अगर वहाँ पे अगर काम बन जा रहा है तो आप कैपिलरी ट्यूब को वहाँ छोड़ सकते हैं और ड्रायर तो चेंज करना ही करना होता है। इसके अंदर एक फिल्टर जाली बनी होती है जो जाम हो जाती है, तो उसको आप चेंज कर दें। फिर आप उसको पुनः इसको जोड़ दें। जोड़ने के बाद आपकी वैक्यूमिंग होती है। वैक्यूमिंग करने के बाद आपका जो होता है गैस चार्जिंग होता है, तो इसके बारे में भी हम नेक्स्ट वीडियो आपको लेकर आएंगे। और <clears throat> यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि यहाँ पे जो नई नई वीडियो बनती है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। और वीडियो कैसा लगा लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएं। थैंक यू, धन्यवाद।